हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं समय समय पर यूपी Polytechnic Lecturer रिक्रूटमेंट या फिर बिहार Polytechnic Lecturer रिक्रूटमेंट से रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट होता है तो वीडियो के माध्यम से यहाँ पे अपलोड करते रहता हूँ और आप सभी लोगों के साथ जो भी अपडेट होता है उसे साझा करता हूँ और हम लोग इस पर डिस्कस भी करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप पहली बार इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं या फिर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ में अगर कोई भी मेरा वीडियो आपको पसंद आता है या कोई मेरा प्रयास आपको पसंद आता है तो उस वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और साथ ही साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें, क्योंकि आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बढ़ाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Choice Filling से रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ने ये क्वेश्चन भेजा था मुझे कि सर Choice Filling के बारे में बताइए कि जो ज्वाइनिंग होगी मेडिकल और पुलिस वेरिफिकेशन के बाद, तो वो जो भी कॉलेज अलॉट करेंगे पॉलिटेक्निक कॉलेज, वो कैसे अलॉट करेंगे, उसके लिए काउंसलिंग होगी या फिर वो अपनी मर्जी से अलॉट करेंगे या हमसे Choice Filling करवाई जाएगी। तो दोस्तों, उससे रिलेटेड एक अच्छी सी अपडेट आई हुई है, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो चलिए उस आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर मेरा आज का प्रयास आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, अभी हम आ गए अपने मेन स्क्रीन के ऊपर, जहां पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नव नियुक्त शिक्षकों, अनुदेशकों, कार्यालय कार्मिकों हेतु पंजीकरण एवं नियुक्ति विकल्प चुनना। असल में बात क्या है कि ये एडवर्टीजमेंट नंबर एक था वन टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन, तो एक तो था फोर टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन, एक था one two thousand fourteen fifteen. तो one two two thousand fourteen fifteen में एक पोस्ट थी लॉ कला इंस्ट्रक्टर की। तो इंस्ट्रक्टर की जो वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर थे, तो उनकी जो, उनका जो फाइनल रिजल्ट था वो फैब में डिक्लेयर हुआ था, दस से बीस फरवरी के बीच में कभी डिक्लेयर हुआ था। और उनकी जो पुलिस मेडिकल है या पुलिस वेरिफिकेशन है उसको कंप्लीट करने के बाद Choice Filling के लिए जो फॉर्म है वो अब ओपन हुआ है और अभी Choice Filling कराई जा रही है। तो उन्हीं का फॉर्म ओपन करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि उस फॉर्म में क्या-क्या चीज़ें पूछ रहे हैं, कैसे हम अपने चॉइस को फिलिंग करेंगे, कितनी चॉइस भरनी है, एक दो तीन चार पाँच, तो कितनी चॉइस भरनी है, ये सब हम उसमें देखेंगे। और साथ ही साथ में हम आपको ये भी दिखाएंगे कि किस पोर्टल पे ये सारी चीज़ें हो रही हैं। तो चलिए दोस्तों, वन बाय वन करके हम पूरे ही कॉलम को देखेंगे कि क्या-क्या पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे फुल नेम कैंडिडेट का पूछा जा रहा है। उसके बाद हमारे पास है मदर्स नेम पूछा जा रहा है, फादर्स नेम पूछा जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे आप कैंडिडेट का मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ भी पूछा जा रहा है। ये, ये चीज़ें पूछे जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे डोमिसाइल पूछा जा रहा है कि कौन सा है डोमिसाइल। हम यहाँ पे भरते भी जाते हैं, अच्छा होगा तो हम भरते हैं यहाँ पे डोमिसाइल। जैसे हम उत्तर प्रदेश के हैं तो यहाँ पे हमने भरा उत्तर प्रदेश। उसके बाद कैटेगरी पूछा जा रहा है किस कैटेगरी से है, सपोज करिए ओबीसी से, तो ओबीसी भर दिया आपने। फिर जेंडर पूछा जा रहा है आपका, मेल हमने भर दिया।
रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह भी याद नहीं, छोड़ देते हैं अभी इसको। उसके बाद सिलेक्शन कैटेगरी, अगर आप सिलेक्शन कैटेगरी की बात करें तो हम ओबीसी भरा ही है हमने, उत्तर प्रदेश ये सब हो गया। Home home district selection category OBC है, नेटिव स्टेट उत्तर प्रदेश है, होम डिस्ट्रिक्ट अपना सोनभद्र है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं मैं चूंकि सोनभद्र का हूँ तो मैंने सोनभद्र भरा हुआ है। और सिलेक्शन इन इन डेजिग्नेशन, तो किस पोस्ट के लिए सिलेक्शन हुआ है, तो यहाँ पे अभी इंस्ट्रक्टर के लिए ही चूंकि ये फॉर्म आया है तो इंस्ट्रक्टर का ही ऑप्शन आ रहा है, उसको भर दिया। फिर selection in sub designation, sub designation क्या है, लॉ कला, जैसे हम लोगों में लेक्चरर आएगा, लेक्चरर के बाद आएगा सब में कि आप सिविल लेक्चरर बन रहे हैं या इलेक्ट्रॉनिक्स के लेक्चरर हैं, तो वो यहाँ पे सब डिवीजन डेजिग्नेशन भरना पड़ेगा। फिर फर्स्ट चॉइस, अब देखिए यहाँ पे तीन चॉइसेस मांगी जा रही हैं। एक बार फिर से मुझे एडजस्ट करने दीजिए। हाँ, यहाँ देखिए first choice, second choice, third choice. और आप जब जैसे ही फर्स्ट चॉइस पे क्लिक करेंगे इतने सारे कॉलेजेस खुल के आ रहे हैं, जैसे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक सरोन, कासगंज, और इसके अलावा आप देखेंगे, चूंकि मैं ये देखना चाह रहा था कि सोनभद्र मैंने होम डिस्ट्रिक्ट भरा है तो सोनभद्र ऑप्शन में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अगर आप ये डाउन करेंगे तो आप देखेंगे एक जगह मिर्जापुर, मिर्जापुर, यहाँ पे सोनभद्र आ रहा है। ध्यान दीजिए आप लोग, यहाँ पे सोनभद्र आ रहा है। लेकिन चूंकि मेरी बातचीत हुई है अभी जो ऑलरेडी सेलेक्टेड Polytechnic Lecturer है एक दो हज़ार चौदह पंद्रह वाले एडवर्टीजमेंट में ही, तो वहां से मैंने कंफर्म कर लिया है कि होम डिस्ट्रिक्ट अलॉट नहीं होता, तो एक Choice Filling है बर्बाद नहीं करनी है हमें। और एक है यहाँ पे, वैसे सोनभद्र मैंने होम डिस्ट्रिक्ट बताया, फिर भी ये ऑप्शन में आ रहा है वहां पे। तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे जो भी कॉलेजेज अवेलेबल हैं आपके उसमें आ, कह सकते हैं कि मतलब आपकी ब्रांच से रिलेटेड जो भी कॉलेजेज अवेलेबल हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। फर्स्ट चॉइस में उसको भर दीजिए, सेकंड चॉइस में भी वैसे ही कॉलेजेज आ जाएंगे, उनको भर लीजिए। उसके बाद थर्ड चॉइस में भी आप अपने कॉलेजेस को भर लीजिए। देने के बाद तीन चॉइसेस देने के बाद यहाँ पे टिक करना है कि आई हर here by declare, जो भी डिक्लेरेशन है, उसके बाद फॉर्म को सबमिट कर देना है। तो ये फॉर्म सबमिशन है। तो दोस्तों अगर बात करें कि Choice Filling कैसे की जाएगी और कितने कॉलेज वो मांग रहे हैं, तो मैंने आपको जैसा कि फॉर्म दिखा दिया कि जिसमें लगभग ये सारे के नॉर्मल चीज़ें ही मांगी जा रही है। उसके बाद तीन चॉइस आपको देना है, तीन चॉइस में से ही कोई कॉलेज आपको अलॉट करेंगे, ऐसी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये जो फॉर्म है वो किस पोर्टल पे आता है। तो पोर्टल का जो लिंक है वो यूरे urise करके पोर्टल का नाम है, यहाँ पे आप लोगो देख सकते हैं, ये है urise करके नाम है। अगर थोड़ा सा मैं देखूं तो urise करके इस पोर्टल का नाम है। इसको बीच में ले आते हैं आप चाहे चूंकि देख पाए इसको। आ, ये अब I hope कि आपको दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इसको। हाँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। पोर्टल का नाम है U R I S E, urise. Urise portal पे ये फॉर्म फिलअप करना होगा। ये गूगल फॉर्म की तरह ओपन हो रहा है और उसके बाद उसमें आपको जो भी अपनी डेटा है वो इंटर करके फॉर्म को अपलोड कर देना। गवर्नमेंट पोर्टल है ये। तो इस पोर्टल इस प्रकार से हमसे Choice Filling कराई जाएगी। तो इसका लिंक जो है, इस पोर्टल का लिंक है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर दे दूंगा दोस्तों आप लोगों के लिए। और साथ ही साथ में मैं आपको बताऊं कि होम डिस्ट्रिक्ट नहीं मिलने वाला अपने आप को, ये कंफर्म है, क्योंकि मेरी बात हुई है Polytechnic Lecturer लोग जो हैं उनसे, मैं अपने डिस्ट्रिक्ट के पॉलिटेक्निक कॉलेज में गया था तो उनसे भी बहुत सारी चीज़ें पता चली हैं। तो आने वाले वीडियोज़ में वो सब भी बना के मैं अपडेट करता रहूँगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो Choice Filling से रिलेटेड हमारे मन में क्वेश्चंस थे उनका आंसर यहाँ पे मिला होगा कि Choice Filling कराई जाएगी मोस्ट प्रोबेबली हम लोगों यानी फोर फोर्टीन फिफ्टीन में भी कराई जाएगी और साथ ही साथ में जो एडवर्टीजमेंट 2021 में आया था उन लोगों का भी Choice Filling कराया जाएगा। चूंकि एक 2014-15 वाले एडवर्टीजमेंट के लोगों का अभी Choice Filling कराया जा रहा है और फॉर्म भी मैंने आप लोग के सामने प्रस्तुत कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो के माध्यम से आपके जो भी Choice Filling से रिलेटेड डाउट्स रहे होंगे वो क्लियर हुए होंगे। फिर भी अगर अगर कोई चीज़ आपके दिमाग में रह गई है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें और हम लोग उस पर भी डिस्कशन करेंगे। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि अभी तक सब्सक्राइबर मेरी उम्मीद उम्मीद से के हिसाब से नहीं बढ़ रहे हैं दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि एक टीम अपनी बने रहे बनी रहे। जॉब ज्वाइन करने के बाद भी हम लोग कॉन्टैक्ट में बन, बने रहेंगे। Thank you very much for watching this video.